Hello guys, Pokemon Emerald Nuzlocke challenge में आपका स्वागत है। पिछले एपिसोड में हम हमारे कम्बस्कन को हारते हारते बचे थे, वो सिर्फ एक एचपी बच गया था क्योंकि मेरे पास बाकी सभी पोकेमॉन्स की लेवल काफ़ी कम थी। तो इसीलिए आज हम इस एपिसोड में बाकी सारे पोकेमॉन्स को ट्रेन करेंगे और एक नया पोकेमॉन भी पकड़ेंगे और अगली जिम बैटल करेंगे जो कि काफ़ी दूर होने वाला है। और रास्ते में हमें काफ़ी सारे ट्रेनर्स मिलेंगे और टीम मैग्मा से भी बैटल करनी है। तो इन बैटल्स के बीच कुछ हादसे भी होने वाले हैं जिसमें मैं मेरे पोकेमॉन्स लूज़ कर सकता हूँ। ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। पिछले एपिसोड में हमने हमारे जिगजग उनको खो दिया था, इसलिए हम अपना नेक्स्ट पोकेमॉन पकड़ने रूट नंबर 117 पर आए और यहाँ पर हमें मिला ओडिस लेवल 13 का। इसकी एचपी कम करने के लिए मैंने माइटियाना का बाइट अटैक यूज़ किया, फिर वो ओडिस ने एब्जॉर्ब किया। इसके बाद अब मैं पोकेबॉल यूज़ कर सकता हूँ क्योंकि ओडिस की एचपी येलो हो चुकी है। मैंने पहले पोकेबॉल यूज़ की और इसमें वो ओडिस पकड़ में नहीं आया। ओडिस ने स्वीट सेंड किया जिसे कुछ खास नहीं हुआ। फिर मैंने अगली पोकेबॉल फेंकी और इस वाली पोकेबॉल में ओडिस कैच हो गया। इसी के साथ ही मेरे पास एक ग्रास टाइप पोकेमोन भी आ गया। पहले मेरे पास फायर और वाटर टाइप तो थे ही, अब मेरे पास ग्रास, वाटर और फायर तीनों टाइप के पोकेमोन हैं। और मैंने इस ओडिस को नाम दिया गुड्डू। फिर मैंने वापस पोकेमोन सेंटर गए जाकर इन पोकेमोन्स को हील कराया। इसके बाद मैंने खूब सारे ट्रेनर्स से बैटल की क्योंकि मुझे मेरे बाकी के पोकेमोन्स को ट्रेन करना था, इसलिए मैंने इन बैटल्स में कम्बेस्कन को कम से कम यूज़ किया और बाकी के पोकेमोन से ही इन ट्रेनर्स को हराया। कम्बेस्कन को मैंने वहीं पे यूज़ किया जहाँ पे इसकी ज़रूरत थी। फिर आगे बढ़ते हुए मैं इस टनल में गया और यहाँ पर मैंने इस जियोडूड वाले ट्रेनर को हरा दिया। इसके बाद मैंने इस कपल की मदद की जिसने मुझे एच एम फोर स्ट्रेंथ दिया। फिर मैंने इस फैमिली के साथ बैटल की जिसमें सभी फैमिली मेम्बर्स ट्रेनर्स थे। इन सभी को मैंने आराम से हरा दिया। इनको हराने के बाद मैं आगे बढ़ा। आगे रास्ते में मुझे ये रेतीला तूफान मिला, लेकिन मैं इसके पार नहीं जा सकता था, इसलिए मैं दूसरे रास्ते से बाकी ट्रेनर्स को हराते हुए आगे बढ़ गया। अभी ये फोर्थ जिम का रास्ता काफ़ी लंबा होने वाला है, इसके लिए मैंने काफ़ी सारी सिटीज़ में जाना है और टीम मैग्मा को भी हराना है, तो मैं इस जर्नी को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ।
इसी बीच गुड्डू यानी कि ओडिस इवोल्व होकर ग्लूम बन गया। अब मेरे पास एक स्ट्रॉन्ग ग्रास टाइप पोकेमोन हो गया, जिससे कि मैं बाद में मे के स्वैम्पट को हरा सकता हूँ। फिर कुछ और ट्रेनर्स को हराने के बाद मेरा कुकू यानी कि जुबैट भी इवॉल्व होकर गोलबैट बन गया। अब मेरी टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही थी, जो कि स्टार्टिंग में काफ़ी वीक लग रही थी। अब मैं ढूंढ ढूंढ के ट्रेनर्स को हरा रहा था और अपने पोकेमॉन्स को ट्रेन कर रहा था। इस रूट के सभी ट्रेनर्स को हराने के बाद मैंने लास्ट में इस मिट्टी में दबे हुए निंजा को देखा और इस निंजा बॉय के पास पहला पोकेमोन कोफिंग था, जिसको कि मेरे कुकू ने हरा दिया। मैंने पिल्लू को एक्सपीरियंस शेयर दे रखा था, इसलिए उसने भी उसका लेवल अप हो गया और उसने प्रोटेक्ट अटैक सीख लिया। अब इस निंजा के पास अगला पोकेमोन कोफिंग था। फिर से इस मैंने फिर पिल्लू को यूज़ किया ताकि कन्फ्यूज़न यूज़ करके इसको हरा सकूँ। मैंने कन्फ्यूज़न किया, फिर दोबारा से कन्फ्यूज़न किया और उसकी एक एचपी बच गई, लेकिन इस कोफिंग ने सेल्फ डिस्ट्रक्ट किया जिससे मेरा पिल्लू फेंट हो गया। मुझे नहीं पता था कि ये कोफिंग लेवल सत्रह पे भी सेल्फ डिस्ट्रक्ट सीखता है। फिर मैंने कोफिंग के लिए ग्लूम को लिया और उसको सुला दिया। फिर इसको जल्दी से हराने के लिए मैंने कम्बस्कन को आगे किया क्योंकि उसके अटैक ज़्यादा है, लेकिन ये कोफिंग उठ चुका था, इसलिए अब मैंने सोडा पॉप यूज़ करके मेरे कम्बस्कन की एचपी पूरी की और इस कोफिंग ने सेल्फ डिस्ट्रक्ट यूज़ किया जिससे कि वो फेंट हो गया और मेरा कम्बस्कन बच गया। अब रूल्स के अकॉर्डिंग मुझे पिल्लू को ही रिलीज़ करना पड़ेगा। इसको मैंने वर्मपल से इवॉल्व करके डस्टॉक्स बनाया था, लेकिन अभी इसको रिलीज़ करना पड़ेगा। अभी इसको रिलीज़ कर ही देता मैं, लेकिन उससे पहले मैंने इसका एक्सपीरियंस शेयर देख लिया और पहले इसको एक्सपीरियंस शेयर को लेना पड़ेगा, नहीं तो ये एक्सपीरियंस शेयर भी इसके साथ चला जाएगा। इसलिए मैंने पहले एक्सपीरियंस शेयर लिया और फिर इसको रिलीज़ किया। इस टाइम पर मुझे पर्पल क्लिफ की एक Nuzlocke वीडियो याद आ गई, जिसमें उसने हेल्ड आइटम के साथ ही पोकेमोन को रिलीज़ कर दिया था, लेकिन मैंने वो गलती नहीं की। कम से कम मेरा हेल्ड आइटम तो बच गया, लेकिन मैं मेरे डस्टॉक्स को नहीं बचा पाया। बाय बाय पिल्लू। अब मुझे एक और पोकेमोन फिर से पकड़ना है, जिसके लिए मैं आगे बढ़ा और रास्ते में पहले मैंने टी एम ट्वेंटी एट डिग लिया और फिर टी एम फाइव भी लिया और वो इस ट्रेनर को हराने के बाद इस रूट का पहला पोकेमोन एनकाउंटर किया, जो कि एक स्वैबलू था। इसको पकड़ने के लिए मैंने इस पर सबसे वीक अटैक पैक किया, लेकिन वो क्रिटिकल हिट लगा। इसके साथ ही स्वैबलू हार गया और मैं इस रूट पर मेरा पोकेमोन नहीं पकड़ पाया। चलो कोई नहीं, अगले रूट पर पकड़ते हैं। इस रूट के सभी ट्रेनर्स को हराते हुए मैं आगे बढ़ा और मैं मीटियोर फॉल्स पहुंचा, जहां पर नेक्स्ट एनकाउंटर करना था। और यहाँ पर मुझे मिला जूबैट, जिसको कि मैं ऑलरेडी पकड़ चुका हूँ, इसलिए मैं जूबैट को अभी नहीं पकड़ूंगा। फिर मैंने इस मीटियोर फॉल्स में टीम एक्वा और मैग्मा से बात की और मूनस्टोन लिया। मुझे अपना नेक्स्ट पोकेमोन पकड़ने के लिए अब थोड़ा वेट करना पड़ेगा।
फिर मैं वापस घूम कर केबल कार के पास गया और केबल कार यूज़ करके ऊपर गया माउंटेन पे। और यहाँ पर मुझे टीम मैग्मा से बैटल करनी थी। इसके लिए मैंने मेरे पोकेमोन्स को हील कराया और पहली डबल बैटल थी जिसमें जुबैट और नुमेल आए। इनको मैंने बड़ी आसानी से हरा दिया चिया और चिकू यूज़ करके। अगले ट्रेनर के पास चार पोकेमोन थे जिनको मैंने बड़ी आराम से हरा दिया। फिर अब टाइम था मैक्सी के साथ बैटल करने का। अब मैक्सी के पास पहला पोकेमोन माइटियाना था, जिसको मेरे कम्बस्किन ने आराम से हरा दिया। अब मेरा ग्लूम एसिड अटैक सीख रहा था, इसलिए मैंने पॉइजन पावर के बदले एसिड सिखा दिया। अब मैक्सी के पास दूसरा पोकेमोन कैमरा पटाने वाला था, जिसको मैंने देखा नहीं और मैंने ग्लूम को आगे कर दिया। लेकिन अब मैंने ग्लूम को बचाने के लिए स्लीप पाउडर यूज़ किया और कैमरा सो गया। और मैंने फिर मैंने पोकेमोन चेंज करके गोलू को आगे किया। कैमरा वाटर टाइप अटैक्स के सामने फोर टाइम्स वीक है, इसलिए मैंने वाटर गन अटैक यूज़ किया और उसकी एच पी येलो हो गई। फिर दूसरे वाटर गन अटैक से उसकी एच पी एक बच गई और मैक्सी ने सुपर पोशन यूज़ करके कैमरा को हील कर लिया, लेकिन मैं बार बार वाटर गन अटैक यूज़ करते जा रहा था, जिससे कि उसकी एचपी लगातार कम हो रही थी और मैंने कुछ वाटर गन्स यूज़ करके उसको हरा दिया। अब मैक्सी के पास लास्ट पोकेमोन जुबैट था, जिसके लिए मैंने फिर गोलू को यूज़ किया और गोलू का रोल आउट अटैक यूज़ किया। पहले रोल आउट से इसकी एच पी येलो हो गई, उस लेकिन उसने सुपरसोनिक यूज़ करके मेरे इसको कंफ्यूज कर दिया। फिर अगले अटैक में मैंने जुबैट को हरा दिया। इसी के साथ गोलू के लेवल ट्वेंटी फोर हो गई और उसने बबल बीम अटैक सीख लिया। मैंने वाटर गन के बदले बबल बीम अटैक सिखा दिया। टीम मैग्मा को हराने के बाद मैं आगे बढ़ा और मैंने इस दादी से पहले लावा कुकीज़ खरीदे और फिर अगले रूट पर पहले ट्रेनर को आराम से हरा दिया। फिर इस रूट का मेरा पहला पोकेमोन एनकाउंटर होने वाला था और वो वो था स्पोइंक, जो कि एक साइकिक टाइप पोकेमोन है। अब इसको मैंने पकड़ने के लिए पहले पैक अटैक यूज़ किया, उसकी एचपी आधे से थोड़ी कम डैमेज हुई। फिर मैंने इसी में पोकेबॉल यूज़ की, लेकिन वो पकड़ में नहीं आया और वो साइकअप यूज़ कर रहा था। फिर मैंने दूसरी पोकेबॉल यूज़ की और उसमें मैंने इस स्पोइंक को पकड़ लिया और इसको मैंने निकनेम दिया रिंकी। फिर मैंने इस रूट के सभी ट्रेनर्स के साथ बैटल की और अपने पोकेमोन्स को थोड़ा ट्रेन किया और इन सभी ट्रेनर्स को हराने के बाद मैं लावा रिज टाउन पहुंचा, जहां पर मेरी अगली जिम बैटल होने वाली थी। अगले जिम में फायर टाइप पोकेमोन्स आने वाले थे, इसलिए मैंने अजुमेरिल को सबसे आगे किया और बैटल जिम बैटल स्टार्ट कर दी। मैंने इस जिम में सभी ट्रेनर्स को आराम से हरा दिया। इनको हराने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, मेरे अजुमेरिल ने सबको हरा दिया। अब टाइम था जिम लीडर फ्लैनरी के साथ बैटल करने का। फ्लैनरी के पास फायर टाइप पोकेमोन आने वाले हैं। इसके पास टोटल चार पोकेमोन है, जिसमें पहला पोकेमोन नुमेल है। नुमेल को मैंने एक बबल बीम से हरा दिया।
अभी इसके पास दूसरा पोकेमोन स्लगमा आने वाला है। स्लगमा के लिए मैंने अजुमेरिल का रोल आउट अटैक यूज़ किया, क्योंकि रोल आउट की पावर बढ़ती जाएगी और ये काफ़ी यूज़फुल हो सकता है बाकी के पोकेमोन हराने में। इसलिए दो दो अटैक में मैंने स्लगमा को हरा दिया। अब तीसरा पोकेमोन कैमरप्ट है। कैमरप्ट लेवल ट्वेंटी सिक्स का है। ये एक ग्राउंड और फायर टाइप पोकेमोन है, इसलिए ये रोल आउट नॉर्मली लगा इसको। फिर दूसरे रोल आउट से मैंने कैमरप्ट को हरा दिया। अब फ्लैनरी के पास लास्ट पोकेमोन टोरकोल है, जो कि लेवल ट्वेंटी नाइन का है। इसके और मेरा रोल आउट अटैक इस पर मिस हो गया। अगर वो लगता तो शायद टोरकोल को एक अटैक में हरा सकता था। अब टोरकोल ने सनी डे अटैक यूज़ किया और मेरे बबल बीम से भी इस टोरकोल को ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ। अब ये बैटल काफ़ी लंबी चलने वाली है क्योंकि मेरे बबल बीम से इसको काफ़ी कम डैमेज हो रहा है और मैं रोल आउट अटैक यूज़ करके रिस्क नहीं ले सकता था क्योंकि ये टोरकोल काफ़ी हैवी पोकेमोन है और इसके अटैक से मेरा अजुमेरिल हार सकता था। टोरकोल ने मेरे अजुमेरिल को बॉडी स्लैम यूज़ करके पैरालाइज कर दिया। अब मुझे इसको हील करना पड़ेगा, नहीं तो अजुमेरिल हार सकता है। इसलिए पहले मैंने सोडा पॉप से इसकी एचपी रिकवर की और फिर टोरकोल ने ओवर हीट यूज़ करके इसको काफ़ी डैमेज दिया। इस टोरकोल के पास वाइट अप थी, जिससे इसका जो स्पेशल अटैक कम हुआ था वो वापस रिकवर हो गया। और अब मुझे मेरे अजुमेरिल को बचाना है। इसको अगर ये अजुमेरिल हार गया तो मेरे बाकी सभी पोकेमोन्स खतरे में है। इस टोरकोल ने फिर से ओवर हीट यूज़ किया और इस बार इसका स्पेशल अटैक कम हो गया। और फिर मैंने मेरे अजुमेरिल को हील किया और अब ये टोरकोल बॉडी स्लैम यूज़ कर रहा था क्योंकि इसका स्पेशल अटैक थोड़ा कम हो गया था। फिर मैंने फुल हील यूज़ करके मेरे अजुमेरिल का पैरालाइज हील किया और फिर सोडा पॉप यूज़ करके इसकी एचपी रिकवर की, क्योंकि अगर ये येलो एचपी में रहा और मैंने अटैक कर दिया तो फिर ये हार सकता है। इसलिए मैं रिस्क ना लेते हुए मैंने फिर बबल बीम अटैक यूज़ किया और टोरकोल लगातार अब बॉडी स्लैम यूज़ करते जा रहा था। अब मुझे डर था कहीं मेरा अजुमेरिल पैरालाइज ना हो जाए, लेकिन दो तीन अटैक तक ये सही चलता रहा और मैं बबल बीम यूज़ करता रहा। और अब टोरकोल येलो एचपी में था और मेरा अजुमेरिल भी येलो एचपी में था, इसलिए मैंने मेरे पोकेमोन की एचपी हील की और अगला बॉडी स्लैम क्रिटिकल हिट लगा, जिससे मेरे अजुमेरिल की एचपी ऑफ हो गई और मेरे अजुमेरिल ने अगले बबल बीम से टोरकोल को हरा दिया। इसी के साथ मैंने जिम लीडर फ्लैनरी को हरा दिया, लेकिन इसको हराने में मुझे काफ़ी टाइम लगा, काफ़ी सारे हील आइटम यूज़ किए। अगर इस बैटल के लिए मेरे पास हील आइटम नहीं होते तो मैं पता नहीं कितने पोकेमोन लूज़ कर सकता था, क्या पता मेरा सारा रन इस बैटल में ख़त्म हो सकता था।
लेकिन मेरे अजुमेरिल ने काफ़ी अच्छा काम किया और इस टोरकोल को हरा दिया। इसी के साथ हमने हमारे फोर्थ जिम बैच जीत लिए हैं। अगर मैं इस बैटल से पहले मेरे किसी पोकेमोन को रोक या ग्राउंड टाइप अटैक जैसे कि डिग अटैक सिखा देता तो वो इस बैटल में यूज़फुल हो सकता था, लेकिन मैंने वो मिस कर दिया। और चलो अभी मैं कोई भी अटैक नहीं सिखाऊंगा क्योंकि मैं ये अटैक्स बाद में यूज़ करूँगा। अगर मैंने किसी पोकेमोन को पे टीएम यूज़ किया और वो पोकेमोन हार गया तो फिर वो टीएम भी वेस्ट हो जाएगा, इसलिए मैंने कोई पोकेमोन को अटैक नहीं सिखाया। और मैंने मुझे गो गॉगल्स दिए ताकि मैं उस रेतीले तूफान से आगे जा सकूं। फिर मैंने अपने पोकेमोन्स को हील कराया। और आज के लिए वीडियो में इतना ही। मैं गेम को यहीं पर सेव कर रहा हूँ और मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching.